जैसे सुबह शाम के जो असकार है, सुबह के तो मतलब फजर के बाद है और शाम के असर की नमाज के बाद है, तो क्या ये असकार हम मतलब असर के बाद का टाइम है या असर की नमाज हम पढ़े उसके बाद ही कर सकते हैं, क्या असर की नमाज पढ़ने से पहने कर सकते हैं अस इसमें ये याद रखें कि सुबह शाम के जो अजकार हैं, उनका तालुब नमाज से नहीं है। हैं असर का वक्त हो गया उसके बाद करने हैं असर के वक्त होने के बाद असर की नमाज से उसका तालुग नहीं है तो जैसे माज मिशाल के तौर पर किसी इंसान ने असर की नमाज से पहले असर का नमाज से पहले ही वो अज़कार पढ़ लिये तो वो उसने गोया की वक्त में पढ़ा तुलुए फजर के बाद उसने अज़कार पढ़ लिये नमाज पढ़ने से पहले तो उसने वक्त में पढ़ा खुलासा ये कि उसका तालुक नमाज से नहीं है बलकि उसका तालुक वक्त कर दो से